इसलाम अलेकून वीवर्स खुची मकबूल चैनल में आज मैं आपको सीक्स एयर की तूलिफ चलवार जिसे हम तूलिफ चलवार भी के सकते हैं, कोई भी नाम दे सकते हैं उसकी कटिंग और स्टीचिंग बताऊंगी आपको example देने के लिए इसका मैं आपको style बता देते हूं ये देखें हमने इस type की piping का इस्तमाल करना इसकी cutting इसी type की करेंगे ये हमने अपनी पहले वाले वीडियो में इसकी वीडियो नहीं बनाई थी यानि के channel space की वीडियो नहीं बनाई थी हमारे subscriber की request पर मैं इस चलवार की cutting कर रही हूँ तो cutting शुरू करते हैं सबसे पहले हमने ये देखना है कि हमने length कितने ही रखनी है इस trouser की length हमने तयार 25 inch रखनी है belt के साथ इसमें ही हम belt 2 inch का fold करेंगे और belt जो extra belt डालते हैं जिसमें चुनट देते हैं वो हमने 6 inch का लेना है यानि कि 8 inch का लूँगी चलाई के बाद वो 6 inch का रह जाएगा तो उसके बाद मैंने जो length लेनी है 6 inch की निकाल कर अब यूँ देखें कि मैंने अगर 25 inch का तयार रखना है तो ये इतना 6 inch और 8 inch ये इतना हिस्सा हमने ऐसे ले लिया आपके असानी के लिए मैं सब कुछ इसके लिए बताती हूँ ताकि आपको समझा जाए देखें इतना हिस्सा जो बचा है ये अब इसका साइज हम डबल फोल्ड करेंगे ये 90 inch का रह जाएगा ये देखें 90 inch का और इस तरह से मैं डबल फोल्ड करूंगी बहुत आसान कटिंग है सिंपल तरीके से सिर्फ पाइपिंग की महनत है बहुत ज्यादा इसमें ऐसा काम नहीं है क्योंकि ये इसकी हमने पकाया कपड़े की जो बागी कपड़ा बच जाएगा हमने वो अंदर छोटी सी शर्ट भी बनानी है क्योंकि ये काफ़तां के साथ ट्राउजर हम बना रहे हैं ये देखें बिल्कुल मैंने इसको स्ट्रेट रखा है किनारी वाला हिस्सा ऐसे रखेंगे जैसा आपको नजर आ रहा है ऐसे अगर आप चाहें तो पहले ये तमाम क कपड़े को एकवल कटिंग कर लें तो ज्यादा बैतर है अब इसको मैंने डबल फोल्ड कर लिया और इस तरह से साइड से कपड़ा था वो मैंने कटिंग कर लिया अब इस तरह से हम इसको ऐसे करेंगे जो हम अकसर ट्राउजर के पाइंचे बनाते हैं शिलवार का या जित इस तरह से इतना हिस्सा ऐसे रखें और बाकी जितना भी कपड़ा बच जाए इसको इस तरह से यह देखें इस तरह से करना है इसमें कोई कटिंग नहीं है यह ऐसे हमने रखना है और यह वाला हिस्सा जो मैंने डबल दिखाया है पहले हम इसको कटिंग कर लेंगे ताकि आप साथ ये वाला गया इसमें पाइप इन आ जाएगी पिर इसके बाद जो बाकी ये दोनों है पीस इसको हम ऐसे साइज सिर्फ साइज लेने के लिए ऐसे रखोंगी और आपने अगर इसके ज्यादा गुम रखने हैं ज्यादा भी रख सकती हैं और कम भी अब इसको ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है हम इसको कटिंग कर देंगे क्योंकि लेंद्ध हमें यही चाहिए जो पाइंचे की लेंद्ध है अब आपकी मर्जी है आप इतको एंड तक लेकर जाना चाहते हैं या नहीं लेकिन इस चीज़ा ख्याल करें 6 इंच का आपने बेल्ड लेना है उसके हिसाब से आपने रुमाली यानिक्या आसन लेनी है 6 इंच का बेल्ड लेने के इतना ये देखें 6 इंच का हो गया और इसके बाद हमने ये 13 इंच ऐसे आसंग चोटी बच्ची के लेते हैं ट्राउजर की शौट ही होती है ज्यादा नहीं तो इसकी मैं 13 इंच लूँगी जहां तक मैंने कट लिया है और इसको ऐसे स्टेट कटिंग कर लेंगे इसकी कटिंग बहुत आसान है ये देखें अब बाकी बेल्ड का कपड़ा है 6 इंच का हमने बेल्ड लेना यानि के 8 इंच का लूँगी नेफे के बाद बेल्ड के बाद वो 6 इंच का रह जाएगा और इसकी विर्थ जो है वो जितने अर्ज की आप रखना चाहें आपकी बच्ची की हेल्थ के मताबिक ये जो अर्ज है इसे मैं डबल फोल्ड करकर 6 इंच का बेल्ड रखूंगी 8 इंच की बेल्ड होगा लेकिन सिलाई के बाद ये 6 इंच चिरा जाएगा अब आप इस चीज का ख्याल करें जो इतना सारा एक्स्ट्रा कपड़ा आप कहेंगी ये क्या करना है तो जहां तक पांचा है यहां तक इसको बेल्ड में ऐसे ही रहने देंगे उसके बाद बेक पे तमामें चुन्नट आएंगी और जो बाकी हिस्सा है आप चाहें तो यहां ही से स्टार्ट भी कर सकती है चुन्नट पांच या छे चौड़ी चौड़ी सी प्लेट्स आएंगी ज्यादा नहीं आएंगी बस ऐसे आएंगी ये देखें ऐसे क्योंकि ये पाइपिन फिर नुमाया नहीं होगी पहनने के बाद अगर हम पांचे में भी प्लेट्स देंगी बैक पर हलकी सी प्लेट्स जरूर दें पांचे के करीब लेकिन फ्रॉंट पे बिल्कुन नहीं आएंगी क्योंकि फिर वो पाइपिन और बो जो लगाई है वो नजर नहीं आएंगी इसडिए चोड़ी चोड़ी टूटू इंच की या थ्री इंच की जितनी आपका इर्ज कपड़ construct के रखनी है उस्हाया can she göz के फैन के बाद जो है पहनने पास यह क्पड़ेका अर्ज किर बाद एसमें पाधरि को पार दो हाणों है साइस एसे और चाय मैं आपको पूरा तरीका स्लाई का भी बता देती हूँ यह जो हमने रुमाली कटिंग किया यह देखें ऐसे हो गई इधर से और दूसरी साइड से यह देखें ऐसे इधर से अब आपके दोनों ऐसे स्लाई हो जाएंगे यह देखेंगे दोनों रेव की इससे इस तरह से आगए और फिर आपने यह वाली जो स्टार्ट है यहां से पाइपिन शूरू करनी है यहां से लेकर एंड तक चली जाएगी पाइच यह तक कि पाइपिन चली जाएगी तो फिर उसके बाद आपने वन इंच की या टू इंच की आपकी मर्जी अगर कपड़ा या रीबन आपके पास है तो नीचे की साइड रखकर जो पाइपिन की सिलाई है उसके साथ अटेच करने जैसा कि मैंने आपको ट्राउजर सिलावा भी दिखाया उसके साथ अटेच करने फिर बो लगा दे और फिर यह वाली जो आपको चुनट दिखाई है मैंने यह वाली इस तरह से बेल्ड के साथ अटेच करने बहुत आसान ट्यूनिप शलवार है यह याद रखना बस इसकी अगर प्लेट अंदर की साइड इस पाइंचे के अंदर की साइड हैं तो इसकी भी उसी साइड अंदर की साइड होनी चाहिए यानि के पाइंचे वाले ही साइड ना के इस तरफ हो अगर आपने इस तरफ रखनी है तो आप पहने के बाद कर्ल साथावा बहुत ही खुपसूरत लगता है बहुत अस trustees है। आज आज आपको ट्यूलिप शिल्वार ट्राउजर है चुलिप शिल्वार की भी कटिंग में आपको दिकाऊंगी इन्शालो तो ये तरीका बहुत असान है अब इस सिलाई के बाद भी मैं टोटल दिखाऊंगी आपको और लेकिन मैं आपको इसका डिजाइन एक्जेंपल के तोर पर दिखाया भी है कि कितना असान सिला हुआ है हमें ये बताना चाहरी थी आपको कि ये देखें जो मैं पाइप इन स्टार्ट यहां से की एंड तक होते वे बैक हुई और फिर ऐसे ही फ्रंट पे आ गई और इस तरह से नीचे की साइड हमने पटी इसलिए रखी है दोनों को टैच करने के लिए और फिर खूबसूरत सी बो बना कर ऐसे लगा दें आप चाहें तो इसमें बटन भी लगा सकती हैं चाहें कोई फूल भी बना सकती हैं कंट्रासिंग के तोर पे क्यूंके इसके साथ यो काफ़तान है वह इस कलर का है प्लेन और हमने ट्राउजर के साथ चोटी सी शर्ट बनाई और फिर इसके साथ ऊप पॉर की साथ ऊपन काफ़तान यह देखिए कितना खुबसूरत सा बनाया पॉर पाइपंग के कलर का बनाया और इसमें ट्राउजर वाली पाइपन लगाकर कलर फूल जो इसमें प्रिंट है मैंने लेस लगा यह काफ़तान भोग और बच्ची को पहनावा स्टाइलिश काफ और शट की कटिंग दिखाऊंगी आप ये तीनों वीडियो लाजमी देखिएगा इस ट्रेस को लाजमी स्टिच कीजिएगा ये ड्रेस पहने के बाद बहुत ही प्यारा लगा बेबी पर प्लीज आप इस ट्रेस की कटिंग स्टिचिंग जरूर देखिएगा ये देखें बोडी नगर नहीं आएगी और उपर हमने छोटी छोटी दो बोगा इंतखाब कर लिया है इसके लगा दी है खुबसूती को बढ़ाने के लिए और फिटिंग के मताबिक इसका पाइचा बनाएं और नीचे से इसकी राउंड शेव में पाइपिन जैसा के कटिंग के दोरा यह एक ही टाइप की यानि के पूरी पाइपिन एक दफ़ा में ही लगेगी तो वीवर इसी तरह दोनों पाइचों में पाइपिन लगाने के बाद आप इसकी फिटिंग करें शिलवार की साइड की यानि के सिलाई और उसके बाद उपर की प्लेट में दें आपको इसका बै यानि के एक दाइं साइड एक बाइं साइड रूख आपने याद रखना है एक के दाइं साइड रूख करने है एक के बाइं साइड रूख करने है तो जब यह फिलेट आगे की तरफ हो जाएंगी तो यह फिलेयर लुक देंगी और हमारे पाइचे में नीचे की तरफ गिर गर्मी में कोटन का इंतखाब किया, आप चाहें तो इसके ये कोई भी रेशनी क्वालिटी, खास तोर पे इस पे सिल्क टाइप का कपड़ा या जानी के जो लचक वाला कपड़ा खास तोर पे लीलन टाइप का, उसकी ये शिल्वार बहुत ही प्यारी लगती है, तो वीवर् स्टीचिंग बताने का तरीका कैसा लगा, दुआ में याद रखिएगा, ओके, अल्ला हाफीर